अगर आपने ये पूरा वीडियो अच्छे से देखा तो दोस्तों आपको एक ओवरऑल आइडिया आ जाएगा कि सर मुझे पढ़ते टाइम कौन से टॉपिक पे फोकस करना चाहिए, और आप आराम से जो बचे हुए दिन है उसमें भी बहुत अच्छा प्रिपरेशन कवर कर सकते हो। चलते हैं दोस्तों वन बाय वन चीजों को बताने की कोशिश करता हूं। देखो सबसे पहले आपका यूनिट नंबर वन है। यूनिट नंबर वन में आपको क्या-क्या फोकस करना चाहिए, अगर आप ध्यान से देखोगे तो यूनिट नंबर वन में आपको दो लेसन पढ़ने पड़ते हैं, एक है सेट थियरी और एक है लॉजिक। इसलिए इतना बड़ा सिलेबस है तो आपका फोकस बहुत अच्छा होना चाहिए। देखो मैं आपको सजेस्ट करूंगा यूनिट नंबर वन में पढ़ना भले ज्यादा पड़ता है, पर यूनिट नंबर टू के कंपैरिजन में आपको यूनिट नंबर वन इजी लगेगा। बहुत सारे लोगों को यूनिट नंबर टू इजी लगता है। मैं यूनिट नंबर वन इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि यूनिट नंबर वन में आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड बहुत सारे क्वेश्चंस डायरेक्ट मिल जाएंगे। यूनिट नंबर टू में हमेशा देखा गया है कि क्वेश्चंस नए नए तरीके से बन के आते हैं, वहां पे आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। पर यूनिट नंबर वन में कोई ज्यादा टेंशन नहीं है, अगर आपने एक दो क्वेश्चन हर टॉपिक का प्रैक्टिस किया आपका काम हो गया। जैसे देखो मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करूं जो आपको किसी भी हालत में करना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट टेन क्वेश्चन जो मैंने बनाए हैं, तो देखो इस लेसन से आपके कौन से क्वेश्चंस कवर होने चाहिए। कन्वर्स, इनवर्स, कॉन्ट्रापॉजिटिव, बस एक सम प्रैक्टिस करोगे इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आप लिख लोगे। देन इसके बाद दोस्तों ये देखो, ये टॉटोलॉजी, कॉन्ट्राडिक्शन, कॉन्टीजेंसी, इसके लिए सर कितना सम का प्रैक्टिस करना है दोस्तों। इसके लिए अगर आप बहुत अच्छा, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर आप बहुत अच्छा करते हो तो आप दो तीन सम प्रैक्टिस करो, बट एक सम इनफ है। पर उसके लिए सबसे पहले आपको सिंबॉलिक फॉर्म पता होना चाहिए कि एंड क्या होता है और क्या होता है। अगर आपने ये कवर कर लिया तो आपका काम हो गया। तो ये देखो ये दो चीजें आपका लॉजिक का ही है। देन इसके बाद अगर आप बात करो वेन डायग्राम, वेन डायग्राम का अगर आप मेरा एप्लीकेशन का लेक्चर्स देखोगे तो मैंने बहुत ही अच्छे से बताया बनाया है दोस्तों। अगर आप चाहते हो कि आपका टाइम बचे, आपके वाइज, आपके यूनिवर्सिटी के वाइज पूरा का पूरा काम आपको कंप्लीट करना है, तो आप मेरे एप्लीकेशन पे, Pradeep Giri academy application पे आपके डिपार्टमेंट से रिलेटेड आपका discretemathematics का कोर्स अवेलेबल है, आप लेके बहुत अच्छे से पढ़ना चालू कर सकते हो। साथ में दोस्तों देखो यहाँ पे इंक्लूजन एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, ये सब तो आपको सॉल्व करना ही चाहिए, मेरा सजेशन है। एंड दोस्तों मैथमेटिकल इंडक्शन, मैथमेटिकल इंडक्शन भी एक पावरफुल पार्ट है दोस्तों जिसके ऊपर आपका फोकस होना चाहिए। एंड क्वांटिफायर्स तो बहुत ईजी है। और दोस्तों 2023 जो आपका पेपर है ये भी मैंने पूरा का पूरा यूट्यूब पे दो दिन पहले अपलोड कर दिया है सॉल्व करके। वो पेपर याद से आप सॉल्व कर लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों वो पेपर आपके लिए। अगर मैं बात करूँ ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। अब देखो पेपर्स में पूछे कैसे क्वेश्चन गए थे वो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। 2022 का जो इंसेम हुआ था, 2023 का मोस्ट फोकस हमारा 23 पे रहता है क्योंकि ये लेटेस्ट वाला है। तो सबसे पहले मैं ये बताता हूँ, देखो यहाँ पे इंक्लूजन एक्सक्लूजन का एक सम था। यहाँ पे देखो दोस्तों Prove the following using truth table, अगर ऐसा लिखा रहेगा तो समझ जाना है टॉटोलॉजी, कॉन्ट्राडिक्शन, कॉन्टीजेंसी का जैसा हमने प्रैक्टिस किया वही समय। क्वांटिफायर्स का ये बहुत ही अच्छा सम पूछ, पूछा गया था दोस्तों, ये भी मैंने सॉल्व करके प्रोवाइड किया है। तो ये सम अगर आप सॉल्व कर लेगा, और बाकी एप्लीकेशन में मैंने बहुत वैरायटी ऑफ सम क्वांटिफायर्स के सॉल्व कराए, इवन इस टॉपिक के और इस टॉपिक के भी। तो अगर आप बहुत अच्छे से, मतलब आपको लग रहा है कि नहीं मुझे कम टाइम में, अगर आज आप तीन चार घंटा बैठ जाओ, कल तीन चार घंटा बैठ जाओ, और इसके बाद परसों के दिन तो आप पूरा का पूरा रिवीजन भी कर सकते हो, तो आप एप्लीकेशन से कोर्सेज लेके फटाफट कवर कर सकते हो। इवन आप यूट्यूब से भी कर रहे हो तो याद रखो इससे रिलेटेड एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी प्लीज याद से प्रैक्टिस करो। देखो पावर सेट, पावर सेट भी मैंने उसमें बताया कि अगर फोर क्वेश्चंस मतलब अगर एलिमेंट्स हैं तो पावर सेट किस तरह से लिखते हैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैथमेटिकल इंडक्शन तो इंपॉर्टेंट है ही है दोस्तों, एंड वेन डायग्राम। तो अगर आप देखो, हाँ वेन डायग्राम से ही मैंने यूट्यूब पे दो सम्स कराए, पर एप्लीकेशन में ज़्यादा सम मैंने सॉल्व कराया हर वैरायटी ऑफ क्वेश्चन। क्योंकि वेन डायग्राम अगर आपके पेपर में देखा जाए तो दोनों साल पूछा गया है दोस्तों। बाद में देखो ये वाला टॉपिक भी आपको दोनों साल पूछा गया। इन, बाद में अगर आप देखोगे इंक्लूजन एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, इस पे भी आपका फोकस होना चाहिए। मैथमेटिकल इंडक्शन कंपलसरी पूछा जा रहा है। और दोस्तों अगर आप देखोगे, हाँ मेथड ऑफ प्रूफ अगर बहुत लोगों को डिफिकल्ट लग रहा है, क्योंकि ये पूरे सिलेबस में सबसे मेरे को ज़्यादा स्टूडेंट हमेशा यही बोलते हैं कि सर ये वाला टॉपिक ना बहुत टफ है, तो मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ इसके अलावा आप सभी टॉपिक्स को कर लो। अगर ये दो क्वेश्चंस में तो जनरली ज़्यादा चांसेस नहीं कि दोनों में आ जाए, बट अगर कहीं पे आया तो आप इसको स्किप कर सकते हो। तो इस तरह से ये आपका पूरा का पूरा पार्ट है। यूनिट नंबर टू में, हाँ जस्ट अगर आपको पास होना है, ऐसा ही कि नहीं सर वैसे कि मुझे एंड सेम में ज़्यादा प्रेशर ना हो, बस मुझे यहाँ पे ट्वेल्व मार्क्स SCORE करना है, तो नहीं तो फिर एंड सेम में आपको forty out of forty SCORE करना होगा अगर यहाँ पे अगर आपने मार्क्स SCORE नहीं किया तो। तो फिर यहाँ पे अगर आपको जस्ट ट्वेल्व लेकर आना है तो मेरा सजेशन है आप वेन डायग्राम कर लो, कन्वर्स वाला कर लो, ये कर लो और एक मैथमेटिकल इंडक्शन कर लो, ये चार क्वेश्चन कर लो और एक इसमें से पांच पांच क्वेश्चन बस ये करके जाओ। और अगर आप जस्ट पास होना चाहते हो, मतलब पास तो वैसे इसमें कोई क्राइटेरिया नहीं है, बट अगर आप 12 मार्क्स लेकर आते हो तो अच्छा है आपके लिए। 12 मार्क्स लेकर आओगे तो आपको एंड सेम में बस 28 मार्क्स SCORE करना होगा। सो यूनिट टू में आपको कौन कौन से टॉपिक पे फोकस करना चाहिए। देखो यूनिट टू का जो पार्ट है थोड़ा सा कॉन्सेप्ट वाला पार्ट है, है तो बहुत ईजी, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनके लिए यूनिट टू बहुत ईजी लगता होगा, बट मैं आपको एक सजेशन देना चाहता हूँ कि यूनिट टू में अभी तक देखा गया है, जितने मैं स्टूडेंट को देखता हूँ कि वो यूनिट वन में तो मार्क्स SCORE कर लेते हैं, यूनिट टू में ओवर कॉन्फिडेंस के चक्कर में मार्क्स नहीं आता। तो यहाँ पे आपकी चीजें बहुत क्लियर होनी चाहिए। सबसे पहले मेरा फोकस है कि आप प्रोबेबिलिटी को अच्छे से कर लो। प्रोबेबिलिटी अगर आप अच्छे से कर लेते हो तो मे बी हो सकता है कभी कभी आपका ये 15 में से 10 मार्क्स भी फिक्स हो जाए, कभी कभी हो सकता है 5 मार्क्स भी फिक्स हो, कभी कभी दो दो क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का दिखाई देता है। जैसे अगर आप देखोगे तो ये दोनों क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का था। अगर 2023 में अगर आप प्रोबेबिलिटी करके जाते तो आराम से 10 मार्क्स यहीं पे आपको मिल जाता, फिर एक क्वेश्चन बस आपको परमुटेशन पड़ता। तो प्रोबेबिलिटी पे इसलिए मैंने एप्लीकेशन पे ना तीन वीडियोस बनाए हैं, हर पॉसिबिलिटीज मैंने प्रोबेबिलिटी का कवर किया। जैसे यहाँ पे अगर आप देखोगे तो प्रोबेबिलिटी का यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों तो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का सम पूछा गया था। यहाँ पे आप देखोगे तो प्रोबेबिलिटी का बहुत ही सिंपल सा सम पूछा गया था कि मतलब वो यहाँ पे एक्चुअली ये प्रोबेबिलिटी का सम हम कॉम्बिनेशन की हेल्प से सॉल्व करते थे, तो इस तरह का सम पूछा गया है। तो ये सम तो आपको मैंने ऑलरेडी 2023 का तो यूट्यूब पे ही मैंने वीडियो बना के डाला है, तो ये दो सम तो आपको करना ही चाहिए। और साथ में दोस्तों यहाँ इस टाइप का जो सम यहाँ पे पूछा गया प्रोबेबिलिटी का, ये वाला, ये वाला सम मैंने एप्लीकेशन में कवर किया है कि अगर समझो कभी कंपैरिजन रहता है किसी एक या दो का, तो फिर हम क्या करते हैं दोस्तों, किस तरह से हम हर एक वैल्यूज को फाइंड आउट करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। और ये तो सिंपल प्रोबेबिलिटी का सम है, जैसे यहाँ वाला सम है उसी तरह से इसको सॉल्व करना है। अब नेक्स्ट है कि सर प्रोबेबिलिटी तो डन हो गया, अब देखो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में अगर आप दोनों नहीं कर पा रहे हो तो कम से कम एक पे फोकस करो, वैसे तो दोनों ईजी है। अगर आप परम्यूटेशन करने जा रहे हो तो मेरा देखो परम्यूटेशन पे एप्लीकेशन पे ही दो वीडियो है, यूट्यूब पे एक वीडियो है। यहाँ पे ये लेटर वाला परम्यूटेशन बहुत ईजी है, बहुत ही सिंपल सा परम्यूटेशन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आप ध्यान से देखोगे, जैसे देखो मिसिसिपी है, उसका आपको परम्यूटेशन फाइंड आउट करना है, तो परम्यूटेशन का सिंपल सा फॉर्मूला यूज करो, सम सॉल्व हो जाता है। नेक्स्ट अगर आपसे कॉम्बिनेशन नहीं हो रहा, जैसे हाँ ये कर लो, एक लाइसेंस वाला कर लो, लाइसेंस वाला भी कहीं पे होगा, ये देखो ये कम से कम परम्यूटेशन में ये दो सम कर लो, परम्यूटेशन में अगर कुछ नहीं हो रहा तो ये दो टाइप के सम सॉल्व कर लो। और एक दो मैंने और जो सम सॉल्व करा है, अगर आप सॉल्व कर लोगे तो अच्छी बात है। नेक्स्ट आपको कॉम्बिनेशन में दोस्तों कम्युनिटी वाला जो क्वेश्चन है दोस्तों, कम्युनिटी वाला सॉरी कमिटी वाला जो क्वेश्चन है वो बहुत अच्छे से करना है। तो ये याद रखना कि कॉम्बिनेशन में मोस्टली हमेशा देखा गया कि कमिटी वाले क्वेश्चन से रिलेटेड क्वेश्चंस आने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। तो अगर इस तरह से आप ओवरऑल अपनी चीजों को तैयार करते हो तो आप आराम से अपने एग्जाम के लिए तैयार हो सकते हो। और अगर आप फोकस वाइज पढ़ना चाहते हो तो दोस्तों आज भी आपके पास टाइम है, कल भी है और परसों भी है, उसके बाद टाइम नहीं रहेगा। और ये ऐसा सब्जेक्ट्स है जिसमें अगर आप फोकस करोगे तो मार्क्स अच्छे आते हैं। तो दोस्तों एप्लीकेशन पे हमारे कोर्सेस अवेलेबल है, वहां से भी आप अच्छे से कर सकते हैं। यूट्यूब से कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं, यूट्यूब से ही कर लो, पर यूट्यूब के बाद क्वेश्चंस एक्स्ट्रा भी सॉल्व करो, बस उतना क्वेश्चन सॉल्व करके नहीं चलेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।